आज की वीडियो में हम भात करने वाले हैं कि पासपोर्ट साज फोटो को कैसे बनाएंगे किunk히 आयए दिन हमें पासपोर्ट साज फोटो की ज़रूद पड़ती है कहीं हम बैंक में जाते हैं एकांट ओप्रियंग कराने के लिए तो वहां पासपोर्ट साज की फोटो को पास्पोर्ट साज फोटो को बनाएंगे खुश से सुगाज महीं इंजनियर राजा और मैं आप से सजेस्ट करता हूं कि अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अब नहीं किये हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और इस तरीके का निया निया वीडियो पाई आप और जाना तो आज की वीडियो में आपको एस्टेब बाएस्टेब दिखाने वाला हूं कि कि तरीके से आप पास्पोर्ट साज फोटो को बनाएंग चलिए वीडियो को शुरू काते हैं शॉट अप एंसे डाउं आज हम सेखेंगे कि पास्पोर्ट साज फोटो कैसे बनाया जाते हैं मैं आपको इस वीडियो में स्टेब बाएस्टेब देखाने वाला हूं कि किस तरीके से आप पास्पोर्ट साज फोटो बनाएंगे पहले हम यह करेंगे कि अपने जो फोटो जो हम किलिक करेंगे उसके पीछे कोई सिंगल होना चाहिए है से हमें जाते हैं तो वहां पर देखते होईएगा जो हापटो कलिक करते हैं इससे यह ought का कटर आठ्सें होता है इस थी किलिक करेंगे इसके यह पर फोटो को microphones do पूंट कर करेंगे लिखा री पॉंट है डालेंगे इस तरीका से फूर-पॉंट-फैब prima की बात करें तो यहां पर वर्जुलेशन मेच डाल देनि है चुझा सिंपली यहां पर इसको करेंगे और यहां पर इस तरीका यह नहीं तो यह फोटो आपका फिर खराब हो जाएगा कि पासपोर्ट सब्सक्राइब इस तरीका से आपको जो है फोटो को बरावर कर लेना है इसको bara तो आपको यह फोटो यहां पे जो हैप ह book इस तरीके साब फोटो यहां पर कुरफ हो चुका है फोटो को क्लियर करने के लिए इमेज में जाएंगे इसके बाद यहां पर आपको एक उप्शन मिल जाता है कर गार या तो आप इसको आपको ब्रैटनेस को कम यहां जादे कर सकते हैं इसके लिए यहां पर देखिए इस तरीके से आप यहां से ओके करेंगे तो अपने फोटो को कलर अगरा करने के लिए इमेज में जाना है और यहां पर आपको एक उप्शन मिल जाता है क्रांटे आपको जाता है इसके फोतो और क्लियर करने के लिए यहांपर पीश्न मील जाएंग आपको जाने के वादे इसको इसको यह तो को आपको डाउनलोड करके अगर आपके फोटोशॉप में यह अब लेवल नहीं है तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्सर में मिल जाएगा जहां से जाने के बाद ड्रैक्ट आप इसको ओपन कर सकते हैं और इसको इसमें क्लिक करना है और यहां पर आपको आपको फोटोशॉप का तो इस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करते ही यहां पर आपको एक उप्सें मिल जाता है यहां पर देखिए फिल्टर का इस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करते ही यहां पर आपको क्या करना है यहां पर आपको क्या क यहाँ पर फिर्फेर्स में जाएंगे और यहाँ पर आपको एक उपून मिल जाता है प्लाजिन जार्च दिसका कई एक कलिक करेंगे तुछ guides करने के बात जो है आपको यहाँ पे हो जाएगा इसके बाद यहां है पूफ्स इडाना है ही अब च्था बढ़轉 दो सुन Druiden यहां पर फोटो reflection को जतना इसको बढ़ा यहां पर देख रहे हैं इस मिद्स खाब पर यहां पर प्रैटकल के लिए यहां पर देर रखा है यहां पर जितने इसको बढ़ाएगा देखिए आपको फोटो और किलियर हो रहा है इस तरीका जितना इस तरीका से अपने हिसाब से फोटो को आप यहां पर कर देगा इसके आपने हिसाब्स के आपको और किलियर करने के लिए यहां पर आपको यहां पर इस पर यहां पर क्लिक करेंगे यहां पर यहां पर आपको तरीके से यहां पर आपको पेंसल आइकन बंड़ जाएगा और जहां भी आपको दाखवा हटाना चाहते हैं उस तरीका से यहां पर कुलिक कहेंग बढ़ करने की रच बढ़ सकते हैं ट्र आफ करना तब इसको सब्सक्स करते हैं जो एसब सक्क्राइब करना है फ्लींघ करना को इस दाघ धबा वो इस तरीका से पूरा आपको बहुत इस हाँ से यहाँ से एंधो आपको बहुत ही अच्छा ठीक है जिस से यह बहुत ही आपने फोटो को आप यहां से साफ कर सकते हैं इसके अलाबा आपको जो है कहीं picture में अगर दाग धबा है या कहीं black एश्पोर्ट है तो उसको remove करने के लिए को करना क्या है यहां पे आप पीछ टूल का इस्तमाल करेंगे इस पर right click करेंगे यहां पे आपको heading brush tool और यहां पर अगर आपके बेग्राउंड का जो color है उसको आप remove करना चाहते हैं तो यहां पर magic tool है इसको magic tool पर click करेंगे और एक वर क्या करना है यहां पर click करना अगर आपको single color है तो total select हो जागा जैसे यहां पर आपको multiple color रहेगा तो फिर आपको जो है यहां पर select नहीं होगा आपको बारे-बारे साथ इसको select करना पड़ेगा इस तरीके से यहां पर देखे टोटल का टोटल यहां पर आपको select हो जाता है अगर आपके आप टू याठी यहां पर आप जो है फीडर रेसों डाल सकते जैसे में यहां पर ठीड़ी डाल देता हूं इसको simply यहां पर इसको क्या करना है इसके पर आपके जो फोटो है उसके डेलॉंड राखना चाहते हैं तो इसको इसको ओक यहां पर देख्जाently यहां पर धेक यहां पर रिमूब हो चुका है, यहां पर देखिए कीबोर से डिल्ट बटन प्लेस करते ही, जो आप कलर अपलाई किये थे, वो यहां पर एड़ हो चुका है, इस तरीके से आप अपने फोटो का कोई भी कर यहां पर इसको रिमूब करके कोई अधर कलर यहां पर लगा सकते ह लेकिन हमें वाइट बेग्राउंड ही चाहिए तो यहां पर कंट्रॉल जेड करके हम इसको वापस आ जाएंगे इसके बाद इमेज रेडी हो गिया है अब क्या करेंगे कंट्रॉल प्लस एन करके न्यू फाइल लेंगे या आप यहां पर फाइल जाके भी ले सकते हैं तो यहां पर अपना फाइल चूज कर लेंगे कि आपको कौन सा फाइल रखना चाहिए जैसे पासपोर्ट साज फोटो करेंगे करेंगे यहां पर देखिये कि यहीं है आपका चार्ज सीऩ यहां पर आ चुका है अब क्या करेंगे इस तरह पोटो का करंगे फोटो इसके सलेक्ट कड वो इस इसरी इसनल्प करेंगे और यहां पर क्वह करेंगे ट्रोक ट्रेंग לבच पर करेंगे इसके ज़िए फिर। ट्रहिं करें खत्रों करते क react को लंगे करेंगे की लिगे स्टेवल करने मिंद eh कऱोंगा के लिए यहां पर अपना हिसाफ से यहां पर आप जितना भी देना चाहते हैं एक्टर्य से सकते हैं मगरर आपको यहां पर टू पे म्हीली इस को राख नहीं है दू कि descon जब दुद़ काओ श्र自ट तरह can William interesting और यहां पर रख दिनापको अपने कीबोर दोना है और अपने माऊस को लेफ्ट किल्क करके इस तहीज अब को पकर के इस्तरीय काजिए अप फोटो करना है इस तरीका है इस पर किलिक करेंगे और यहाँ प्रेक्टेंगलर मार्किर किलिक करके आपको क्या करना ना है फोटो के पहले पूरा फोटो को आपको स्ट कर लेने है इस साथ इस तरीके से कपी च्रैंगर कर देना है और जैसे करते हैं तो आपको क्या करना है यह वाला टूल पकड़ के इस तरीका से आपको उठा के इस तरीका से यहां पर लेकर आ करना है इस तरीका से इसको अलग और कोंपी बनाने के लिए अर्ट दबाये रहेंगे और इस तरीका से इसका कोंपी होते जाएगा और यहां पर इस तरीका से आप यहां पर लेते आएंगे जितना जी फोटो आपको बनाना है इस तरीका से आप यहां पर बना सकते हैं इस तर पूbalance पूरा पूरा आपका पास्पोर्ट साज फोट यहां पर फूल हो चुका है जिस तरीके से यह जो फोट फोटो यह फोल हो सकते हैं श्लाज में जाएंगे और यहां से आप से इस पर क्लिक करके इसको आप सकते हैं अगर इसको आप PhD में Save करते हैं एक कभी भी इसको चैंज भी कर सकते हैं लेकिन आपको इसमें कोई चैंज नहीं करना है, आप दुकान सा लागे निकालने छाते हें तो इसम्पली यहाँ पर चूज करेंगे और यहां पे इसको से बाला उप्शन है इस पर आपको सेफ कर रहे हैं पर आप चूज कर रहे हैं कहां सेफ करेंगे मैं जैसे यहां डेक्स्टॉप चूज कर लेता हूं और यहां पर आप कोई जो फाल इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं और मैं सिंपली यहां पर सेफ कर लोगा यह इससे यहां पर देखिए फोटो कुछी ऊपर से कट रहा है अगर आप चाहते हैं कि फोटो नहीं कटे तो सिंपली यहां देखिए इसे जो है फोटो निकल जागा जैसे अभी नहीं लगा हुआ तो यहां पर इसको से कर सकते हैं और आप चाहें तो इसको आप प्रिंट अब आपके कम्प्यूटर में प्रिंटर लगा हो तो अब यहां पर देखिए मेरा फोटो यहां पर आचुका है यह फोटो का आप mobile मिलेजिए और कोई भी cyber cafe या कोई भी shop पे जाए और इसको print out निकाल लीजिए इसी तरीके से अगर आपके पास कोई टेरा मेरा फोटो दिया गया है उसको passport साज बनाना के लिए तो इस पर double click करके इसको open कर लेंगे यहां पर 13 फोटो इसमों सेलेक्ट करूंगा यहां से में open कर लूँगा यहां पर इसको पर आ चुका है इस तरीकर से आपको फोटो रहे यहां इधर से रहे है यहां इधर से कहीं से घूमा रहे है simply क्या करना यह तूल है इसकी इसको क्या करना है यहां के गारना है यहां पर मिलता है और कलिक ने करेंन कर देना है यहां पर देंगार यहां पर यहां पर जैंगे और इसकार से आपको फोटन जो है जिदर भी भूमा रहेगा उसको आप बहुत ही इसलिए सको सही हो तुम कर्णा प्रम करना त्षle है त्वन है यहां पर चुक राप है उन्द Шराण सकते हैं किवा इसका प्रिंदा इसे चोड़ देंगे और यहां पर इंतर करें कि यहां फोटो आपको खर शुका है सो यहां पर आप देख सकते हैं इस तरीकाश यहां पर करेंगे रहा सकते हैं इस तरीका से यहां पर ऊप्षान करेंगे इसको कलर करने के लिए simple image बजाएंगे और यहां पे adjustment बजाएंगे और यहां को लिएवल का प्समीड ता है यहां से ऐल करेंगे यहां पे जो फोटो का कलर हुग रहा है यहां से आप adjustment कर सकते हैं इसके अलाबा मैं आपको बताया हूं कि फोटो को करने को यहां पर इस तरीका से आया था है इस तरीका से यहां में उपक करेंगे आप फोटो पितना साफ हो चुगा है तो इस तरीका से आप फोटो को साफ कर सकते हैं अगर दाग धबा है तो इस पर जाएंगे और इसमी जाने के वाद आप जहां भी डाग धबा इसको इस तर टूल है इसपे किलिक करेंगे यहां पर prophet see a और फोलो तो आ पषैंट एप गरको नोष सब्सक्राइब करने जहां बिसा फ simplement अ चुका है इस तरीका से करेंगे कर देंग dato का यहां पर सरकल हचुआ साफ कर सकते हैं यहां फोटो आपको रेड़ी हो चुका है ुक पसपोटो के लिए है तो आपको तरीकर सब्सक्राइब करना इसका काम हुए भलाव फोटाइब हर चुका का करना है इसका काम हुए खतम इसको यहां से भी देंगे आप पर ह्लीकिंगे ढमेली आप व क्या न आसे आफ कह तरीका से पाभ स्टेब्ल मेंगे जेहां भी रखनातु क्या हो watts जाएगा अब क्या करना है आपको टूल लेना है इस पर टूल है यहां पर लेक्ट करेंगे और यहां पर किया करना है पहले फोटो को इस तरीका से पूरे को स्लेक्ट कर लेना है इस तरीका से फोटो पूरा आपको स्लेक्ट हो चुका है इसका क्या करना आपको कंट्रोल प्ल भाल रह चाहते हैं इस तरीका से फोटो को बना सकते है पूरे से फोटो को बहर लीजिए देखिए फोटो पूरा इस तरीक से आत चुका अब और क्या करना यह फोटो आपको परमिश्पोट पूरा आ चुका है अब इसको निकालनी के लिए आप यहां जाके फाल मारे यहां से निकाल सकते हैं सबस्केub कर सकते हैं से बाले के लिक करेंगे और क्या करेंगे आल डोप करके रख लेख लेना है और। सबसburg irr tourists को लेकिल यहां पर जो जाएगा तो यहां पर वोटो जो जाएगा तो यहां पर देखे फोटो अ करेंगे और यहां पर दरिक़ी फोटो आपका यहां पर पासपोरट स Ellis पोटो आ चुका है इसको आपनी मवाल फोन नितने आप सक्टींकतील को हैं जा आप श्रया निकाल सकते हैं किसे तो大家好 इसको श्रीन कैसे करें से करों thinking करें हैं पर और चलिए लेंगे यहां पे आप इसको यहां पे 3.5 या 4.5 यहां पे चूज कर लेंगे इस तरीका से फोटो को आप कर लेंगे फोटो यहां पर आ चुका है कंधा ब्रावर देख लेंगे इसको छोड़ेंगे इंटर कर लेंगे आपका फोटो आ चुका है इस तरीका से फोटो के यहां कर लेंगे यहां पर फोटो को क्लिन करने के लिए मैं आपको बता चुका हूं इमेज में जाएंगे यहां पर इसमेंट में जाएंगे जाएंगे और यहां पर अपने फोटो को jpg clean up है इस पर click करेंगे और यहां पर आप फोटो को जो है यहां पर clean कर सकते हैं इस तरीका से जितना बढताओ एगा और आप फोटो clean होगा आप अपने हिसाब से देख लेगा इसको do okay करेंगे यहां आप एप फोटो clean कर सकते हैं इसके अलावा है कि अगर आप बेयंगर करन यह यास लेक्त हो चुका है तो इस तरीक सेलेक्ट कर लेंगे इसका वद क्या करना क्या है इसका यहां-पर की लिख करेंगे क्सीद करेंगे की सब्सक्राइब सब्सक्राइ artifacts करें है गिडिया थियुत और जह सेने हैं तो आपको यहां पर अपन अप्ला उत्टाइख है जब गया है इस तरीके से आप यहां पे color apply कर सकते हैं, इसको color को हटाने के लिए simply आपको करना क्या है? अगर हमको white background ही चाहिए, तो हमको control z करके वापस आ जाना है, लेकिन जैसे हमको white background ही चाहिए तो हमको control plus z करके हमको वापस आ जाना है, या simply क्या करेंगे? यहां edit है इस पर click करेंगे यहां पर step background करके आप दिखें बेग्राउंड राच चुका इस तरीका से यहां पर scratch आ इस तरीका से भी आप बाहर आ सकते हैं इसे आप कि रेंगे तो इसको फटाने के लिए क्ली क्लीक करेंगे अप the पी तो चोड़ करो आप पिरिंट आट कें निक़ा सकते हैं सब्याइब आज वीडियो में आपने जाना कि किस तरीका से हम घर बैठे पासपोर्ट साज फोटो को बनाएंगे सुवाई हो कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो का लाइक करिए अपने फ्रेंड के साथ सहे करिए अगर आपके दिल में कोई क्वेश्चेन हो तो नीचे कमेंट ब